पंजाब के मशहूर सिंगर Sidhu Moose Wala अब हमारे बीच नहीं रहे। रविवार शाम करीब साढ़े पाँच बजे एक साजिश रच बेरहमी से उनकी हत्या कर दी गई। Sidhu Moose Wala को गोलियों से भून दिया गया। आपको बता दें, जिस वक्त ये वारदात हुई वो दो लोगों के साथ गाड़ी में थे। हमलावरों ने उनकी गाड़ी पर ताबड़तोड़ गोलियां चलाई। मूसेवाला को तुरंत मनसा के अस्पताल ले जाया गया, लेकिन डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। Sidhu Moose Wala के साथ पंजाब में जो दिन दिहाड़े ये वारदात हुई है, उससे सिर्फ पंजाब ही नहीं बल्कि पूरा देश हैरान रह गया है। इस हत्या से जहां कुछ लोग सदमे में हैं तो कुछ लोग प्रोटेस्ट पर उतर आए हैं। इस वक्त आम आदमी पार्टी लोगों के निशाने पर है। दरअसल एक दिन पहले ही सिंगर की सुरक्षा वापस ले ली गई थी। साथ ही खुलेआम इसका ऐलान भी किया गया था कि अब मूसेवाला के पास सुरक्षा नहीं है, जो कातिलों को हरी झंडी दिखाने जैसा था। बताया जा रहा है कि उन्हें गैंगस्टर्स की और भी धमकियां मिल रही थी, जिसके बावजूद उनसे सुरक्षा वापस ले ली गई और 24 घंटे के अंदर ही ताबड़तोड़ गोलियां चलाकर उनका कत्ल कर दिया गया। मूसेवाला की मौत की खबर सुनकर हर कोई हैरान है। सोशल मीडिया पर जानी मानी हस्तियों ने दुख व्यक्त किया है। अजय देवगन ने ट्वीट कर कहा, Sidhu Moose Wala के निधन से सदमे में हूँ, वाहे गुरु उनके परिवार को इस दुख की घड़ी में शक्ति दे। शहनाज गिल लिखती हैं, किसी का जवान बेटा इस दुनिया से चला जाए, इस दुनिया में इससे बड़ा दुख कोई नहीं हो सकता, वाहे गुरु मेहर करे। Kapil Sharma ने लिखा, सतनाम श्री वाहे गुरु बहुत हैरान करने वाली और बहुत दुखद, एक महान कलाकार और एक कमाल के इंसान, भगवान उनके परिवार को हिम्मत दे। अली गोनी ने भी ट्वीट किया है। वहीं विशाल ददलानी ने लिखा, मैं Sidhu Moose Wala को उनके संगीत के जरिए जानता था। उनके निधन की खबर बेहद दुखद है। भारत में बहुत कम ऑथेंटिक मॉडर्न कलाकार हैं, वो इस लिस्ट में सबसे ऊपर थे। मेरे पास शब्द नहीं है, वो एक लेजेंड थे। उनकी आवाज़, उनके साहस और उनके शब्दों को कभी भी भुलाया नहीं जा सकेगा। दुखद दिन। जरीन खान लिखती हैं, ये दिल दहला देने वाला है और हैरान करने वाला है। Rest in peace Sidhu Moose Wala. वहीं अरमान मलिक ने लिखा, शॉकिंग और भयानक, ये सच नहीं हो सकता। Kangana Ranaut ने भी सिंगर की मौत पर पंजाब सरकार पर निशाना साधा है। इनके अलावा पूरी पंजाबी इंडस्ट्री और कलाकार इस वक्त शोक मना रहे हैं। सरगुन मेहता, दिलजीत दोसांझ, एमी विर्क, करण औजला, सोनम बाजवा, भारती सिंह और हिमांशी खुराना समेत सभी सेलेब्स ने Sidhu Moose Wala की मौत पर दुख जताया है। वेल, हमारी आज की इस रिपोर्ट में बस इतना ही। मैं शिखा जैन, punjab kesari delhi से। अगर आप हमारी ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को लाइक कीजिए और अगर आप हमारी ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।